तो फाइनली आज के इस वीडियो से हम स्टार्ट कर रहे हैं क्लास ट्वेल्थ की प्रैक्टिकल प्रोग्रामिंग सीरीज़ और इस पूरे सीरीज़ में क्लास ट्वेल्थ के लिए हमारे जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस होंगे, हम उसको इस सीरीज़ में प्रैक्टिकल करके देखेंगे। इसका मेन एम होगा आपके logic को, प्रोग्रामिंग logic को बिल्ड करना। तो इसमें हम वही क्वेश्चंस करेंगे जो कि हमारे एग्जाम के पर्सपेक्टिव से भी इम्पोर्टेंट होंगे और हमारे logic को भी अच्छे से बिल्ड करेंगे। तो इसी के साथ चलिए शुरू करते हैं। और आज का हमारा क्वेश्चन है कि write a program that receives two numbers in a function and returns the results of all arithmetic operations on these numbers. यानी कि यहाँ पर ये मुझसे मांग रहा है एंटर फर्स्ट नंबर, मैंने इसे दिया मान लेते हैं टेन और फिर एंटर, ये मुझसे मांग रहा है एंटर सेकंड नंबर, मैंने इसे दिया मान लेते हैं टू। तो ये मुझे यहाँ पर रिटर्न कर रहा है कि sum of two numbers are twelve, subtraction of two numbers are eight, product of two numbers are twenty and division of two numbers are five. हमारा प्रोग्राम ये होने वाला है। इस सीरीज में हम फंक्शन वाले चैप्टर से स्टार्ट कर रहे हैं और उसी के क्वेश्चंस को इसमें हम प्रैक्टिस करने वाले हैं। क्योंकि ये क्वेश्चन हमारा जो है वो फंक्शन वाले चैप्टर का है, तो इस क्वेश्चन को हम फंक्शन वाले अप्रोच से ही करने वाले हैं। तो उसके लिए मैं यहाँ पर एक फंक्शन डिफाइन कर देता हूँ जिसके लिए मैं डेफ कीवर्ड का इस्तेमाल करूँगा और फिर उसके बाद मैं फंक्शन का नाम दूंगा जो कि हमारा होगा कैलकुलेट, और फिर इसके पैरेंथेसिस के अंदर मैं वो वैल्यूज़ पास करूँगा जिनके ऊपर हमें एक्शंस लेने हैं। जैसे कि हमें दो नंबर्स को ऐड, सब्ट्रैक्ट, मल्टीप्लाई और डिवाइड करना है, तो उन दो नंबर्स को मैं यहाँ पर x, y मान लेता हूँ और फिर यहाँ पर इसको मैं ब्लॉक करूँगा और नीचे मैं एक रिटर्न स्टेटमेंट दूंगा जो कि होगा रिटर्न, और फिर इसमें मैं स्टोर करूँगा x प्लस y, फिर कॉमा x माइनस y, फिर कॉमा x इंटू y, फिर कॉमा और x स्लैश y। तो यहाँ पर ये हो रहा है कि हमने यहाँ पर ये जो फंक्शन क्रिएट किया है जिसका नाम कैलकुलेट है, और इसके अंदर जो भी हमने पैरामीटर्स पास किए हैं x और y, तो ये फंक्शन हमें x plus y, x minus y, x into y और x डिवाइडेड बाय y, इन सभी वैल्यूज़ को रिटर्न करेगा। मैं यहाँ पर एक कमेंट लिख देता हूँ मेन प्रोग्राम करके, और फिर इसके अंदर हम उन दो नंबर्स को इनपुट ले लेते हैं, राइट। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर लिखूंगा num1 और यहाँ पर मैं स्टोर करूँगा इंटीजर वैल्यू। हम चाहें तो फ्लोट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर इंट से ही काम चला लेते हैं। इंट के अंदर मैं यूज़ करूँगा इनपुट फंक्शन इनपुट लेने के लिए, और फिर इसके अंदर मैं लिखूँगा एंटर फर्स्ट नंबर, और फिर मैं सेकंड वाले नंबर को इनपुट लूँगा और उसको मैं स्टोर करूँगा num2 में, और इसकी वैल्यू होगी हमारी इंटीजर, और यहाँ पर भी मैं इसके अंदर इनपुट लूँगा और इसके अंदर मैं लिखूँगा कि एंटर सेकंड नंबर। अब बारी आती है कैलकुलेशन की। कैलकुलेशन तो हमारा यहाँ पर हो चुका है। अब हम सिंपल इस फंक्शन को कॉल कर लेंगे और हमारा आंसर कंप्लीट हो जाएगा। तो उसके लिए मैं यहाँ पर कुछ वेरिएबल्स क्रिएट करूंगा, जैसे कि ऐड कॉमा सब्ट्रैक्ट को सब कॉमा प्रोडक्ट है तो प्रोडक्ट के लिए प्रो और डिवीजन के लिए डिव। ओके, और इन सभी वेरिएबल्स की मैं वैल्यू असाइन कर देता हूँ कैलकुलेट, जो कि मैं यहाँ पर फंक्शन को कॉल कर रहा हूँ, और इस फंक्शन कॉल के अंदर मैं इन दोनों वेरिएबल्स को पास कर दूंगा, राइट। अगर आपने अभी तक उसे नहीं देखा है कि फंक्शंस कैसे काम करते हैं, कैसे हम डिफाइन किए जाते हैं, तो प्लीज़ आप जाइए और सबसे पहले फंक्शन वाले चैप्टर को स्टार्टिंग से जो भी हमने जहां तक कवर किया है उस चीज़ को पहले वहां तक देखिए, आपको ये प्रोग्राम जो है अच्छे से क्लियर हो जाएगा। अब हम आगे बढ़ते हैं और सिंपल हमारा प्रोग्राम हो चुका है। मैं यहाँ पर कुछ प्रिंट स्टेटमेंट्स लिखूंगा, जैसे कि राइट, तो मैंने यहाँ पर सिंपल चार प्रिंट स्टेटमेंट्स लिखे हैं, जिसमें कि मैंने लिखा है फर्स्ट प्रिंट स्टेटमेंट में लिखा है एडिशन ऑफ टू नंबर्स और यहाँ से ये ऐड। तो इस ऐड वाले वेरिएबल में हमने यहाँ पर फंक्शन कॉल किया है, तो यहाँ पर इस ऐड वाले वेरिएबल में ये फर्स्ट वैल्यू स्टोर होगी। आपको यहाँ पर ध्यान देना है कि कॉरेस्पॉन्डिंग वैल्यूज जो हैं वो मैंने रखी हैं। फर्स्ट हम यहाँ पर x प्लस वाई कर रहे हैं तो उसके लिए मैंने ऐड रखा है। हम यहाँ पर माइनस का साइन यूज़ कर रहे हैं तो उसके लिए मैंने सब्ट्रैक्ट रखा है। हम यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन कर रहे हैं तो मैंने यहाँ पर प्रोडक्ट रखा है, और हम यहाँ पर स्लैश यूज़ कर रहे हैं इसलिए मैंने यहाँ पर डिवीजन रखा है। और सेम यही सारी कॉरेस्पॉन्डिंग वैल्यूज़ मैंने यहाँ पर भी पास की हैं, एडिशन, सब्ट्रैक्शन और प्रोडक्ट के लिए प्रो और डिवीजन के लिए डिव। तो हमारा प्रोग्राम हो चुका है। अब चलिए इसे सेव करते हैं और फिर इसे रन करते हैं। तो यहाँ पर ये मुझसे मांग रहा है एंटर फर्स्ट नंबर, मैंने इसे दिया मान लेते हैं वापस फोर, और यहाँ पर मैं एंटर करूँगा टू, तो ये मुझे यहाँ पर रिटर्न कर रहा है addition of two numbers six, subtraction of two numbers two, product of two numbers eight, division of two numbers two point zero. आप इस प्रोग्राम को खुद ट्राई करें अपने हाथों से, तो आपको जो ये चीज़ है वो अच्छे से क्लियर हो जाएगी। आई होप कि आपको ये प्रोग्राम समझ में आ गया होगा और पसंद भी आया होगा। तो इसी के साथ आज के वीडियो में बस इतना ही। तो अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।